नमस्कार साथियों, एक बार पुनः आपका सामाजिक अनुसंधान की इस क्लास में स्वागत है। तो आज हम सोशल रिसर्च के अंतर्गत इंटरव्यू को पढ़ेंगे, इस पे चर्चा करेंगे। इंटरव्यू एक ऐसा शब्द है जो आपने देखे भी है, अगर दिए हैं तो सबसे ज़्यादा डराता भी है। लेकिन जब हम सामाजिक अनुसंधान में इंटरव्यू को देखते हैं वो थोड़ा सा अलग प्रकार का है। तो आज इस क्लास में हम इंटरव्यू के अर्थ, इसकी परिभाषाएं, इसकी विशेषताएं, मुख्य रूप से इसके प्रकार, और प्रकारों में भी दो प्रकार है वो महत्वपूर्ण है, एक केंद्रीय साक्षात्कार और एक पैनल साक्षात्कार। इनके गुण एवं दोष और महत्वपूर्ण प्रश्न, इन पे चर्चा करने वाले हैं। तो मैं doctor Mainpal, assistant professor sociology, government college Shri Ganganagar. तो आज हम इंटरव्यू के बारे में डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। तो क्या है इंटरव्यू? तो इंटरव्यू तथ्य संकलन की एक विधि है। क्या है? तथ्य संकलन की एक विधि है। कैसी विधि है? प्राथमिक तथ्य संकलित करने की विधि है, सेकेंडरी डाटा नहीं, प्राइमरी डाटा। क्या है? प्रत्यक्ष विधि है। डायरेक्ट हम सूचनादाता से तथ्य संकलित करते हैं। ये एक गहन अध्ययन की विधि है, जैसे कि नाम से पता चलता है इंटरव्यू, अंदर तक देखना, और एक ये मौखिक तथ्य संकलन की विधि है। तो तथ्य संकलन की विधि है साक्षात्कार, कैसी है? प्राथमिक, प्रत्यक्ष, गहन और मौखिक। इसमें क्या होता है कि जो अदृश्य तथ्य होते हैं या अप्रकट तथ्य होते हैं, जिनको हम अवलोकन के जरिए नहीं देख सकते या अनुसूची या प्रश्नावली के जरिए नहीं देख सकते, जो कुछ रहस्य होते हैं, व्यक्ति की कुछ ना कुछ राज होते हैं, उन राजों से संबंधित जो अध्ययन किया जाता है वो इंटरव्यू में ही संभव है, साक्षात्कार में ही संभव है। तो इस प्रकार के अध्ययन के लिए दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक व्यक्ति आमने सामने बैठकर, आमने सामने बैठकर यानी साक्षात, साक्षात मतलब दर्शन करना, एक दूसरे के प्रत्यक्ष रूप से दर्शन करके, साक्षात दर्शन होते हैं ना ईश्वर के किसी किन्हीं किन्हीं लोगों को, तो इस प्रकार से आमने सामने के साक्षात बैठकर एक निश्चित विषय पर, एक निश्चित विषय पर, एक विषय डिसाइड होगा पूरा, उस विषय पर उद्देश्यपूर्ण वार्तालाप है। क्या है? ऐसा नहीं है, ऐसे तो हम हर रोज बोलते रहते हैं, हर रोज दो या दो से अधिक लोग आपस में बातचीत करते हैं, तो वो इंटरव्यू थोड़ी हो जाएगा। तो इंटरव्यू में सबसे बड़ी क्या बात होगी कि एक निश्चित विषय है, और निश्चित विषय भी कई बार हो जाता है, लेकिन उद्देश्यपूर्ण वार्तालाप यहाँ पे ये सबसे महत्वपूर्ण है कि उद्देश्यपूर्ण वार्तालाप है एक।
क्या? साक्षात्कार। और ये एक परीक्षा में पूछा भी गया है कि किसने इंटरव्यू को उद्देश्यपूर्ण वार्तालाप कहा, तो किसने कहा? विंघम और मुर ने। विंघम एवं मुर ने इंटरव्यू को उद्देश्यपूर्ण वार्तालाप कहा है 1924 में। तो ये अपने नोट्स के अंदर इसको ऐड कर लेना कि किसने इंटरव्यू को उद्देश्यपूर्ण वार्तालाप कहा। ये 2022 में एक एग्जाम में प्रश्न आया था। अगर हम इसकी शाब्दिक अर्थ की बात करें तो ये अंग्रेजी के इंटरव्यू शब्द का हिंदी रूपांतरण है। इंटर यानी, इंटर यानी अंदर, व्यू मतलब देखना, अंदर देखना। इंटरव्यू का आता है अंदर देखना या अंतर्दर्शन या अंतर्दृष्टि, ये इसका शाब्दिक अर्थ है। अगर हम इसकी वैसे बात करें तो लिंडमैन ने इसको क्या कहा है कि ये दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य संवाद है जिसमें मौखिक प्रत्युत्तर होते हैं, मौखिक प्रत्युत्तर होते हैं। ये परिभाषा लिंडमैन ने दी है कि ये दो या अधिक व्यक्तियों के बीच में वार्तालाप है या संवाद है जिसमें मौखिक प्रत्युत्तर होते हैं। पामर ने इसे मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया माना है। पामर ने क्या कहा इसे? मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया कहा है। तो ये इंटरव्यू का अर्थ होता है। अब हम इसकी परिभाषा देख लेते हैं। परिभाषाओं से भी प्रश्न है वो कई बार पूछ लिए जाते हैं। तो पीवी यंग ने इसको परिभाषित करते हुए लिखा है कि यह एक ऐसी व्यक्तिगत पद्धति है। क्या है? व्यक्तिगत पद्धति है। तो वैसे सामूहिक भी होते हैं इंटरव्यू तो, लेकिन पीवी यंग ने क्या कहा? व्यक्तिगत पद्धति है। ये चीजें जो अलग से आती है ना, ये बड़ी महत्वपूर्ण होती है। प्रश्न यहां से कैसे बनते हैं कि किसने कहा कि साक्षात्कार है एक व्यक्तिगत पद्धति है, तो किसने कहा? पीवी यंग ने कहा। तो ये एक व्यक्तिगत पद्धति है जिसके द्वारा एक व्यक्ति किसी ऐसे व्यक्ति के आंतरिक जीवन में, आंतरिक जीवन में गहराई के अंदर कल्पनात्मक रूप से, ये शब्द इसका कीवर्ड हो जाएगा, कल्पनात्मक रूप से प्रवेश करता है किसी के व्यक्ति के जीवन के अंदर। तो ये परिभाषा है पीवी यंग की है। आगे है गुडेव हार्ट। गुडेव हार्ट क्या कहते हैं? ये भी बहुत बार परीक्षा में पूछी जा चुकी है। ये परिभाषा है वो कम से कम चार पांच बार परीक्षाओं में पूछी जा चुकी है। किसने, इन्होंने क्या कि मौलिक रूप से साक्षात्कार सामाजिक अंतःक्रिया की, सामाजिक अंतःक्रिया की एक प्रक्रिया है। मौलिक रूप से साक्षात्कार सामाजिक अंतःक्रिया की एक प्रक्रिया है। बस एक लाइन ये आपको याद करनी पड़ेगी, गुड्डेओं हार्ट ने ये कही है। तो ये चार पांच परीक्षाओं में पूछी जा चुकी है। अब ये मुझे कैसे पता चलता है? क्योंकि जब मैं कोई भी क्लास लगाता हूं तो कम से कम सात आठ बुक्स को पढ़ता हूं, उसके बाद में वो क्लास बनाता हूं, और पिछले चार पांच सालों के या पांच छह सालों के पेपर है वो मैं हल करता हूं, उसके बाद मैं आपके सामने प्रस्तुत होता हूं। तो इसे पता चलता है कि कौन सी चीज़ है वो इंपॉर्टेंट है, ज़्यादातर पूछी गई है और कौन सी नहीं पूछी गई है।
दूसरी है, तीसरी परिभाषा है सी ए मोजर की। मोजर ने क्या कहा कि इंटरव्यू यानी साक्षात्कार क्या है, साक्षात्कारकर्ता एवं उत्तरदाता के मध्य वार्तालाप है, जिसका उद्देश्य है उत्तरदाता से निश्चित सूचना प्राप्त करना होता है। इंटरव्यू क्या है, दोनों के बीच में वार्तालाप है जिसका उद्देश्य उत्तरदाता से निश्चित सूचना प्राप्त करना होता है। आगे है गार्डनर ने इसको किस रूप में परिभाषित किया, इन्होंने कहा कि यह अनुसंधान से संबंधित जानकारी प्राप्त करने के लिए दो व्यक्तियों का वार्तालाप है जो उद्देश्य से संबंधित विषय वस्तु पर केंद्रित रहता है। किस पे केंद्रित रहता है? जो उद्देश्य की विषय वस्तु है उसी पे केंद्रित रहता है, उससे वो भटकता नहीं है। आगे है अब कि इंटरव्यू की विशेषताएं कौन सी है, साक्षात्कार की विशेषताएं कौन सी है। तो परिभाषाएं पढ़ी है तो साक्षात्कार की विशेषताएं तो हम इजी वे में कर पाएंगे। इसमें क्या होते हैं, दो से अधिक व्यक्ति होते हैं, दो हो सकते हैं कम से कम, और आगे कितने भी हो सकते हैं। उनके बीच में मध्य वार्तालाप होता है। ये प्राथमिक तथ्यों को संकलित किया जाता है इसके द्वारा। ये आमने सामने का प्रत्यक्ष संबंध होता है। ये प्रत्यक्ष अध्ययन की विधि है। ये किसी विशिष्ट उद्देश्य के लिए आयोजित किए जाते हैं। इसमें अवलोकन की भी सुविधा रहती है। इंटरव्यू जब ले रहे होते हैं तो उसमें अवलोकन भी हो रहा होता है कि व्यक्ति के हाव भाव से पता चल जाता है कि वो सूचना सही दे रहा है या गलत दे रहा है। इससे गुणात्मक और परिमाणात्मक दोनों प्रकार के तथ्य है वो संकलित किए जा सकते हैं। अब है जो सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है वो है साक्षात्कार के प्रकार, टाइप्स ऑफ इंटरव्यू। तो इसको हम कई आधारों पर विभाजित कर सकते हैं। कितने आधारों पर विभाजित कर सकते हैं? कई आधारों पर विभाजित कर सकते हैं। पहला है अध्ययन विधि या तकनीक, किस तकनीक से इंटरव्यू लेते हैं। इंटरव्यू लेने की तकनीक होती है, तो किस तकनीक से इंटरव्यू लेते हैं, इसके आधार पर मुख्य रूप से हम इंटरव्यू को तीन भागों में बांट सकते हैं। कितने भागों में? तीन भागों में बांट सकते हैं। नंबर एक, संरचित। ये रंचित जो शब्द है ना, रचना, किसी चीज की रचना पहले से ही कर ली जाती है, स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू, स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू इसको कहते हैं। तो इसमें क्या होता है, तो ये इसमें क्या होता है कि एक साक्षात्कार अनुसूची होती है या साक्षात्कार प्रश्नावली भी कह सकते हैं। ज्यादातर प्रयोग है वो क्या किया जाता है, साक्षात्कार अनुसूची। साक्षात्कार अनुसूची क्या होती है? साक्षात्कार अनुसूची प्रश्नों की एक सूची होती है जो इंटरव्यू के समय किसके पास रहती है, इंटरव्यूअर के पास रहती है। जो इंटरव्यू ले रहा है उसके पास में रहती है और वो उस क्रम में ही प्रश्नों को पूछता है जिस क्रम में इस अनुसूची के अंदर प्रश्न है, तो उसे साक्षात्कार अनुसूची या साक्षात्कार प्रश्नावली कहते हैं। अब यहां पे मैं थोड़ा सा आपको बताऊंगा कि sakshatkar kya hai.
विधि है। साक्षात्कार तथ्य संकलन की विधि है। और ये क्या है? साक्षात्कार अनुसूची, ये तथ्य संकलन का उपकरण है। क्या है? उपकरण है, टूल्स है। अंतर करना टूल्स और विधि में अंतर करना ये उपकरण है, यानी माध्यम है जिसके द्वारा सूचनाएं ली जा रही है। अब ये जो साक्षात्कार अनुसूची है, उपकरण तो ये हो गया। अब विधि कोई भी अपनाई जा सकती है, अनुसूची भी इसमें अपनाई जा सकती है, प्रश्नावली भी अपनाई जा सकती है, इंटरव्यू भी अपनाई जा सकती है। तो ये एक विधि है और ये क्या है? टूल्स है। तो जब इस टूल्स का प्रयोग करते हुए जो पहले से ही प्रश्न तैयार किए जाते हैं, जिसमें उत्तरदाता से वो प्रश्न है वो पूछे जाते हैं, सभी से उसी प्रकार से प्रश्न है वो पूछे जाते हैं, तो इस प्रकार के इंटरव्यू को संरचित साक्षात्कार कहा जाता है। प्रश्न पूछता जाता है और उसके अंदर साक्षात्कार अनुसूची में उनको नोट करता जाता है। इसमें प्रश्न है वो खुले भी हो सकते हैं, जैसे कि क्या आप जाति व्यवस्था को उचित मानते हैं, अपने सुझाव दीजिए, या जातिवाद, जाति व्यवस्था के बारे में अपने विचार प्रकट कर दिए। तो ये क्या है? खुला प्रश्न है। क्या आप जाति व्यवस्था को समाप्त करना चाहते हैं, यस या नो, तो ये बंद प्रश्न हो जाएगा। तो इस प्रकार जब इसका सहारा लेते हुए इंटरव्यू किए जाते हैं तो उसको संरचित कहते हैं। इसे नियंत्रित अथवा औपचारिक साक्षात्कार भी कह सकते हैं। क्यों कह सकते हैं? क्योंकि ये उसके द्वारा नियंत्रित है, उससे बाहर प्रश्न नहीं पूछे जा सकते और ये औपचारिकता हो जाती है, इसमें फॉर्मेलिटीज आ जाती है इंटरव्यू शेड्यूल वाली। अंग्रेजी में क्या बोलते हैं इसको? इंटरव्यू शेड्यूल। तो ये है। और सरांतनकोस ने क्या कहा? सरांताकोस ने कि जो प्रश्नों का क्रम है उसमें अंतर नहीं किया जा सकता, सभी से एक ही प्रकार के प्रश्न है वो पूछे जाएंगे, समायोजन की अनुमति इसमें नहीं होती है। तो इस प्रकार के इंटरव्यू है वो संरचित साक्षात्कार कहलाते हैं। अब इसका विपरीत क्या हो जाएगा? इसका विपरीत हो जाएगा असंरचित, अव्यवस्थित, अनस्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू। तो इसमें क्या होता है कि प्रश्नों की कोई रचना नहीं की गई होती है पहले से ही, उसमें तो पहले से ही प्रश्न हमारे पास होते हैं, लेकिन इसमें प्रश्नों की रचना पहले से ही नहीं की जाती है। इंटरव्यूअर है जो साक्षात्कार करता है वो प्रश्न पूछने के लिए स्वतंत्र है, वो कैसे भी प्रश्न है वो पूछ सकता है। पूरक प्रश्न, प्रतिपूरक प्रश्न, इस प्रकार के प्रश्न इसमें पूछे जा सकते हैं। इसे इसलिए इसको क्या बोलते हैं? अनियंत्रित, यानी नियंत्रण नहीं रहता है, और इसे अनौपचारिक इंटरव्यू भी कहा जाता है। हेराल्ड गारफिंकल ने, हेराल्ड गारफिंकल ने कौन सी विधि बताई थी? नर जाति विज्ञान। क्या बताया था? नर जाति विज्ञान। तो नर जाति विज्ञान में इस असंरचित साक्षात्कार का प्रयोग किया था।
संरचित का नहीं किया था। और ये कल जब परसों हमने एक पेपर हल किया था उसमें भी आया था कि सैर असंरचित साक्षात्कार से किस विधि या किसका अध्ययन किया जाता है या जिसका अध्ययन किया जाता है उस विज्ञान को क्या कहते हैं, तो नर जाति विज्ञान उसको कहते हैं। इसमें क्या होता है, गहन जानकारी संभव है किसके मुकाबले, संरचित इंटरव्यू के मुकाबले। अब होता है अर्ध संरचित सेमी स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू। तो इसमें कुछ प्रश्न तो पहले से नोट होते हैं, कुछ प्रश्न है वो नोट नहीं होते हैं। तो दोनों का ये मिला जुला यानी दोनों का ये मिश्रण है। अब इसी असंरचित जो इंटरव्यू है इसी का एक प्रकार और है जिसको कहते हैं केंद्रीय फोकस्ड इंटरव्यू। तो ये क्या है, किसी एक विषय पर केंद्रीय यानी फोकस्ड किसी एक ही विषय पर केंद्रित होता है, फोकस्ड होता है। तो जब किसी एक विषय को केंद्र में रखकर, एक केंद्रीय विषय को सामने रखकर प्रश्न पूछे जाते हैं, किस प्रकार के प्रश्न, असंरचित प्रकार के प्रश्न, यानी पहले से उनकी कोई रचना नहीं तय की गई है, तो उस प्रकार के जब प्रश्न पूछे जाते हैं तो उसे केंद्रीय साक्षात्कार कहते हैं। तो एक विषय इसमें महत्वपूर्ण होता है। इस प्रकार का जो साक्षात्कार है इसका सर्वप्रथम प्रयोग है वो, उपयोग है वो 1946 के अंदर, 1946 के अंदर मर्टन एवं उनके साथी, दो साथी और हैं उनके, एक मर्टन हो गए, दो लोग और हैं, Fiske and Patricia Kendall, Fiske and Patricia Kendall, ये तीन लोग हैं। इन तीनों ने पहली बार इसका प्रयोग था वो किया था। प्रश्न पूछा जा सकता है कि केंद्रीय साक्षात्कार से किनका संबंध नहीं है। ऑप्शन में चार होंगे, तीन तो ये होंगे, एक कोई और होगा। तो ये तीनों के तीनों नाम आपको याद होने चाहिए। और ये सारी किताबों में नहीं है, बहुत ही कम किताबों के अंदर ये चीजें मिलेगी। तो जो जितना मैं कंटेंट दे रहा हूं आपको वो एक किताब में मिलेगा ही नहीं, चार पांच किताब पढ़ोगे तब जाकर इतना जो कंटेंट है वो तैयार होगा आपका। तो इन्होंने क्या किया था, इन्होंने संचार साधनों का, संचार साधन के अंदर क्या आ जाते हैं, टेलीविजन आ जाता है, रेडियो आ जाता है, अखबार आ जाता है, पत्र पत्रिकाएं आ जाती है, और इनमें मुख्य रूप से रेडियो का किया था। संचार साधनों का सभी का किया था, लेकिन ज्यादातर इन्होंने जो ध्यान रखा था वो रेडियो का रखा था। तो इसमें उन्होंने सामाजिक और मनोवैज्ञानिक यानी रेडियो के या दूरसंचार साधनों के सामाजिक एवं मनोवैज्ञानिक प्रभाव जानने के लिए, सामाजिक एवं मनोवैज्ञानिक प्रभाव जानने के लिए ये अध्ययन किया था और एक सौ इक्यावन प्रभावों की चर्चा इन्होंने की थी।
कितने प्रभावों की? एक सौ इक्यावन प्रभावों की। अब इसमें क्या होता है कि जितने भी जो उत्तरदाता होते हैं वो क्या होते हैं, एक अनुभव, एक साझा अनुभव वाले होने होते हैं। जैसे कि रेडियो का प्रभाव देखना है तो वो सारे के सारे कौन लोग होंगे? जो रेडियो को सुनते थे वो लोग होंगे। जो रेडियो को सुनते नहीं है वो उन पे क्या प्रभाव होगा? तो इसमें एक साझा जो अनुभव वाले उत्तरदाता हैं वो शामिल किए जाते हैं। इसमें साक्षात्कार पथ प्रदर्शिका, इंटरव्यू गाइड। अब क्या होता है ये इंटरव्यू गाइड क्या होता है? पहले आया था इंटरव्यू शेड्यूल यानी साक्षात्कार अनुसूची, और ये है साक्षात्कार पथ प्रदर्शिका या साक्षात्कार गाइड इसको कहते हैं। तो ये क्या होता है, प्रश्नों की कोई सूची नहीं होती है, वैसे ही कुछ पॉइंट्स लिखे होते हैं, इसके अंदर बिंदु लिखे होते हैं जिनके बारे में सूचना है वो ग्रहण कर लेनी होती है उत्तरदाता से। तो बड़े बड़े पाँच सात दस बीस पॉइंट उसके अंदर लिखे होते हैं, वो अपने पास में रखते हैं। तो जो असंरचित होती है उसमें भी वो सूची है, सॉरी ये जो गाइड होती है ये पास में रखी जा सकती है कि कौन-कौन से बिंदुओं पे हमें प्रश्न पूछते हैं, लेकिन इसका कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि इसके अनुसार ही प्रश्न पूछेंगे। पहले पूछे जा सकते हैं, कुछ पॉइंट को छोड़ा भी जा सकता है। तो जो साक्षात्कार अनुसूची होती है उससे भिन्न होती है साक्षात्कार पथ प्रदर्शिका। ये गाइड होती है, इसमें पॉइंट होते हैं, उसमें प्रश्न होते हैं, उसमें प्रश्नों में छेड़खानी नहीं की जा सकती, छोड़ा नहीं जा सकता, इसमें है चेंजिंग है वो किए जा सकते हैं। और इसमें अधिकतर जो प्रश्न होते हैं, जो केंद्रीय साक्षात्कार होता है उसमें अधिकतर प्रश्न होते हैं वो क्या होते हैं, खुले होते हैं, बंद प्रकार के बहुत कम होते हैं। ये ज्यादातर जो प्रश्न होते हैं वो खुले, तो खुले और बंद प्रश्न हो गए। जैसे कि मैंने अभी एग्जाम्पल दिया, जैसे कि हम कह सकते हैं कि नई शिक्षा नीति के बारे में आप क्या सोचते हैं, तो ये आप पे डिपेंड है, आप इसका उत्तर दो लाइन में दो, चार लाइन में दो, सात लाइन के अंदर दो। तो ये खुला प्रश्न होता है। बंद प्रश्न कौन होता है, क्या नई शिक्षा नीति देश के लिए उचित है या नहीं है, यस या नो, तो ये क्या हो जाएगा, बंद प्रश्न हो जाएगा। अगर हम कार्य के आधार पर देखें, उद्देश्य के आधार पर देखें, तो उद्देश्य के आधार पर इंटरव्यू को हम मुख्य रूप से तीन भागों में बांट सकते हैं। कितने भागों में बांट सकते हैं? तीन भागों में। निदानात्मक, निदान का अर्थ होता है कारणों को खोजना, डायग्नोस्टिक इंटरव्यू। तो इसमें क्या होता है, समस्या के कारणों को जानने का प्रयास किया जाता है, कारणों को जानने का प्रयास किया जाता है। जैसे कि एक डॉक्टर, जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो देखते हैं ना कि क्या खाया था, क्या वजन है, क्या कोई पहले से भी बीमारी चली आ रही है, तो वो रोग के कारणों को खोजना चाहता है। इसी प्रकार से जो एक सामाजिक वैज्ञानिक है, सोशल साइंटिस्ट है, वो क्या करता है, सामाजिक समस्याओं के कारणों को खोजता है। दूसरा होता है उपचारात्मक साक्षात्कार, ट्रीटमेंट इंटरव्यू। तो इसमें होता है कि कारणों को ना खोजकर उनके समाधानों का उपचार करने का प्रयास है वो किया जाता है। तो जब उपचार के उद्देश्य से शोध किए जाते हैं तो इसमें समस्या के समाधान से संबंधित सुझाव है वो पूछे जाते हैं कि भारत में शिक्षा व्यवस्था को सुधारने के लिए आप क्या सुझाव देना चाहेंगे। तो इस प्रकार के प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं। एक होता है अनुसंधान साक्षात्कार, तो ये तो ना तो कारणों को खोजने के लिए किया जाता है, ना समाधान प्रस्तुत करने के लिए किया जाता है। ये केवल नवीन तथ्यों और नवीन ज्ञान की प्राप्ति के लिए ही आयोजित किए जाते हैं। इसको बोलते हैं रिसर्च इंटरव्यू, ज्ञान ज्ञान के लिए। तो ये सामाजिक घटनाओं एवं संबंधों के बारे में नवीन ज्ञान प्राप्त करने के लिए आयोजित किए जाते हैं। अब कुछ अन्य प्रकार है, जैसे कि संख्या के आधार पे। तो संख्या के आधार पे हम इंटरव्यू को दो भागों में बांट सकते हैं। एक व्यक्तिगत, जिसमें केवल दो ही व्यक्ति होते हैं, एक इंटरव्यू लेने वाला और एक इंटरव्यू देने वाला, तो उसको बोलते हैं व्यक्तिगत साक्षात्कार। अब व्यक्तिगत साक्षात्कार का लाभ क्या होता है, बेनिफिट क्या मिलता है? ये मिलता है कि जब कोई गहरी बात पूछनी हो किसी से, आप आप अगर उनसे कई लोगों के बीच में पूछोगे कि इसका कारण क्या है, तो क्या वो बता देगा? नहीं बताएगा। तो व्यक्तिगत अध्ययन में व्यक्ति खुल जाता है और अपनी पूरी की पूरी बात है वो बता देता है, यानी इससे अधिक गहन और आंतरिक जो उद्देश्य है उनको पूरा किया जा सकता है। दूसरा होता है सामूहिक, तो इसमें अनुसंधानकर्ता एक साथ कई उत्तरदाताओं से प्रश्न पूछता है। तो इसमें व्यक्ति जितने भी लोग हैं, यानी एक इंटरव्यू लेने वाला है, यहाँ पे दस लोग बैठे हैं, तो चाहे तो कोई एक उनका नेता है वो उत्तर दे सकता है, या स्वेच्छा से कोई भी दे सकता है, या किसी से भी प्रश्न है वो पूछा जा सकता है। अब कुछ अलग अलग प्रकार हैं, तो ये कोई अलग प्रकार नहीं है, वो संरचित और असंरचित ही है, लेकिन इनका सिर्फ नाम है वो क्या है, बदल दिया गया है। निर्देशित, निर्देशित क्या होता है कि जब अनुसूची होती है व्यक्ति के पास में तो वो निर्देशित होता है, और गैर निर्देशित में कि इंटरव्यू के पास ना तो खुद पे कोई निर्देश देता है, ना ही वो उत्तर देने वाले को निर्देश देता है। निर्देश में क्या होता है कि बीच बीच में वो पर्सन को रिपीट करता रहता है, या कुछ कुछ उसमें लिमिटेशन लगाता रहता है कि नहीं हम ये पूछना चाहते हैं। अगर किसी ने इंटरव्यू दिया है तो वो क्या निर्देशित होता है, उसे पूछा जाता है कि हाँ आप ये मत बताइए, आप इसके बारे में बताइए। गैर निर्देशित में क्या होता है, ये मुख्य रूप से जो मनोवैज्ञानिक रिसर्च होती है उनमें पूछा जाता है कि हाँ जो बताना है वो बता, उसको बीच बीच में टोका टोकी नहीं की जाती है, ना ही कोई साक्षात्कार अनुसूची उसके पास में होती है। प्रतिबंधित वही बात आ जाती है, और अप्रतिबंधित। प्रतिबंधित में क्या होता है कि जो पर्सन होते हैं वो क्या होते हैं, बंद प्रकार के होते हैं। अप्रतिबंधित में खुले प्रकार के होते हैं। इसमें यस या नो एक लिमिटेशन में देना पड़ता है और बीच में प्रतिबंध होता है कि आपको ये ये उत्तर देने हैं, इसमें कोई प्रतिबंध नहीं होता है। तो ये अलग से कोई नहीं है, बस इनका नाम है वो थोड़ा सा अलग है। अब आता है पैनल साक्षात्कार, पैनल इंटरव्यू।
अब देखो, पैनल इंटरव्यू के अंदर बहुत ज्यादा डाउट है। आप क्या समझते हैं पैनल इंटरव्यू किसे कहते हैं? किसे कहते हैं पैनल इंटरव्यू? ज्यादातर हम क्या समझते हैं कि चार पांच लोग होते हैं और वो एक पैनल होता है, इंटरव्यू पैनल, और वो इंटरव्यू लेता है। तो यहाँ इसका मतलब ये नहीं है। तीन किताबों में मैंने इसको पढ़ा तो उसका अंत जो है, मैं भी लगभग यही सोच रहा था कि कोई पैनल होता है वो लेता है, लेकिन ऐसा नहीं है। पैनल इंटरव्यू में क्या होता है, किसी विषय या घटना के प्रभाव जानने के लिए, किसी विषय या घटना के बारे में बार बार जब अवलोकन साक्षात्कार किया जाता है, बार बार, यानी इसको बोल देते हैं पुनरावर्ती। क्या बोलते हैं? पुनरावर्तीय साक्षात्कार, यानी बार बार इंटरव्यू लेना, तो इसको पैनल साक्षात्कार कहते हैं। सर्वप्रथम ये अवधारणा है वो लेजार्स फील्ड ने दी है। किसने दी? लेजार्स फील्ड ने ये अवधारणा दी है चैनल साक्षात्कार की। तो इसमें क्या होता है, किसी एक कारण का, किसी एक कारक का प्रभाव जानने के लिए ये इंटरव्यू है वो आयोजित करवाए जाते हैं। जैसे कि एक मैं एग्जांपल देता हूं कि उन्नीस सौ सड़सठ के अंदर इस पैनल साक्षात्कार का प्रयोग किया था योगेश अटल ने। किस लिए किया था? उन्होंने चुनावों के जानने के लिए किया था कि चुनाव के अंदर किस प्रकार से लोगों का मत है वो बदल रहा है। पहले पाँच महीने पहले इंटरव्यू लिए, फिर तीन महीने बाद में लिए। हम देखते हैं ना कि आज की चार महीने पहले ये सर्वेक्षण आ रहा है, पाँच महीने बाद में ये आ रहा है, दो महीने बचे हैं तो ये आ रहा है, या किसी चीज़ का प्रभाव जानना है तो उसका प्रभाव छोड़ दिया जाता है। योगेश अटल ने क्या किया कि पहले राय जानी कि आप वर्तमान सरकार के बारे में क्या सोचते हो, फिर उनको सूचना दी कि वर्तमान सरकार ने ये ये गलतियां की है। फिर एक महीने बाद में इंटरव्यू लिया तो लोगों का रुख बदल गया कि नहीं, वर्तमान सरकार है वो अच्छा कार्य नहीं है। तो किसी एक चीज का प्रभाव जानने के लिए जब बार बार किसी का इंटरव्यू लिया जाता है एक ही व्यक्ति का, कि उसमें क्या परिवर्तन आया है, या कोई सामाजिक समस्या आती है, कोई सामाजिक बदलाव आ रहा है, जैसे कि अभी फाइव जी आएगा तो उसका क्या प्रभाव पड़ा है, तो हम एक साल बाद में इंटरव्यू लेंगे, दो साल बाद में लेंगे, तीन साल बाद में लेंगे, तो लोगों की चीज़ें हैं वो बदल जाएगी। एग्जाम्पल के तौर पे पहले जब इंटरव्यू आया, सॉरी कंप्यूटर आया था, तो लोगों की राय अलग थी, बाद में और हो गई। तो इसको प्रवृत्ति या ट्रेंड अध्ययन भी कहा जाता है। एक और है प्रश्नों की प्रकृति के आधार पर। प्रकृति क्या होती है कि स्टैंडर्ड मानकीकृत प्रश्न, स्टैंडर्डाइज एंड मानकीकृत प्रश्न यानी मानक। तो इसमें क्या होता है, केवल बंद प्रकार के प्रश्न होते हैं। क्या होते हैं? क्या आप वर्तमान शिक्षा नीति से सहमत हैं? तो सहमत, असहमत, पूर्ण सहमत, आंशिक सहमत, इस प्रकार के प्रश्न है वो पूछे जाते हैं। और जो अमानकीकृत होता है उसमें क्या होते हैं, खुले प्रश्न होते हैं। क्या होते हैं? खुले प्रश्न होते हैं। इसमें इस प्रकार की बंदिशें वो नहीं होती है।
आगे है संपर्क के आधार पे भी, अगर डायरेक्ट संपर्क कर रहे हैं, जब इंटरव्यू के बारे में लोग जब अध्ययन कर रहे थे, जो परिभाषाएं दी जा रही थी, उस समय क्या था, केवल व्यक्तिक इंटरव्यू था, प्रत्यक्ष इंटरव्यू होता था। ये संचार साधन उस समय नहीं थे। आज से सौ साल पहले ये इंटरव्यू के जो संचार साधन थे वो नहीं थे। तो इसलिए पहले क्या होता था, केवल व्यक्तिगत क्या होते थे, केवल व्यक्तिगत साक्षात्कार होता था, जिसमें एक दूसरे के सामने वो प्रत्यक्ष रूप से आते थे। लेकिन अब क्या हो गया, टेलीफोन आ गया या कोई और भी इंटरनेट आ गया और कोई साधन आ गए, उनसे क्या होता है कि इंटरव्यू लेने वाला और देने वाला प्रत्यक्ष संपर्क में नहीं होते हैं। तो इसको बोलते हैं अप्रत्यक्ष साक्षात्कार, सॉरी अव्यक्तिक साक्षात्कार। अप्रत्यक्ष भी बोल देते हैं इसको, प्रत्यक्ष साक्षात्कार बोल देंगे। औपचारिकता के आधार पे मोजर ने दो प्रकार बताए थे, एक औपचारिक फॉर्मेलिटीज जो कि संरचित होते हैं, वो क्या होते हैं, औपचारिक होते हैं। अनौपचारिक जो असंरचित इंटरव्यू होते हैं वो क्या होते हैं, अनौपचारिक होते हैं। इसमें लिमिटेशन होती है, उसमें कोई लिमिटेशन नहीं होती है। तो इस प्रकार जो सहभागी अवलोकन पर आधारित होते हैं, जैसे कि मेलोवंस्की कल हमने पढ़ा था, सहभागी अवलोकन मेलोवंस्की ने किया, एम एन श्रीनिवास ने किया। तो जब वो लोगों से प्रश्न पूछता है, इंटरव्यू लेता है, तो वो क्या होते हैं, वो अनौपचारिक प्रकार के होते हैं। वो क्या होते हैं, अनौपचारिक प्रकार के इंटरव्यू होते हैं। और जब जनमत संग्रह होता है, प्रचार प्रसार का होता है, मतदान से पूर्व, मतदान के बाद जो सर्वेक्षण होते हैं, वो क्या होते हैं, औपचारिक इंटरव्यू पर बेस्ड होते हैं। एक होता है पूर्व व्यवस्थित, यानी पहले से ही निर्धारित होता है कि फलानी तारीख को फलाने फलाने व्यक्ति का इंटरव्यू होगा। और आकस्मिक होता है, हम कहीं से जा रहे हैं और कोई हमारा इंटरव्यू लेना शुरू कर देता है, जैसे कि एग्जाम होता है तो बाहर मीडिया कर्मी खड़े रहते हैं कि बताइए आज का पेपर कैसे हुआ, तो वो क्या होगा, आकस्मिक प्रकार का होगा। एक होता है अल्पकालिक, यानी तुरंत ही लिया और तुरंत ही छोड़ दिया। एक होता है दीर्घकालिक, क्या होता है, दीर्घकालिक होता है। तो जो बार बार पुनरावर्ती होती है उनको बोलते हैं दीर्घकालिक, वो लंबे समय तक चलते रहते हैं। अब की है कि इंटरव्यू के लाभ क्या है, इसके गुण क्या है, तो क्या-क्या गुण है इसके अंदर। तो इसके अंदर होता है क्या, विस्तृत अध्ययन है और गहन अध्ययन है वो संभव है, और इस प्रकार की सूचनाएं हैं वो संकलित की जा सकती है। जो घटनाएं पहले से घट चुकी है उनका भी अध्ययन किया जा सकता है, जो कि अवलोकन में नहीं होता है। इसमें अवलोकन का भी बेनिफिट होता है कि जब इंटरव्यू दे रहा होता है तो इंटरव्यूअर उसका अवलोकन करता रहता है कि क्या ये सूचनाएं सही दे रहा है या गलत दे रहा है। अधिकतम प्रत्युत्तर दर, यानी जो पूछा जा रहा है समझ में नहीं आ रहा है तो वो सब कुछ उनसे पूछा जा सकता है और उत्तरदाता सारे प्रश्नों के उत्तर दे सकता है। प्रश्नावली में ऐसा नहीं होता है, प्रश्नावली में कुछ प्रश्नों के उत्तर देता है, कुछ को छोड़ देता है।
पूरक प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं कि अगर कोई प्रश्न समझ में नहीं आया तो उनको भी पूछा जा सकता है। अमूर्त प्रश्न और जो संवेदनशील घटनाएं होती है, भावनात्मक जो प्रश्न होते हैं वो भी पूछे जा सकते हैं। अधिक लचीलापन भी हो सकता है और अगर गहराई से अगर पूछा जाए तो अपने जो राज व्यक्ति किसी के सामने नहीं रखता है वो इंटरव्यू में व्यक्ति रख देता है। इसमें अधिक परिश्रम, ये सॉरी इंटरव्यूअर के गुण हो गया, इसमें लचीलापन होता है। अगर कोई समस्या आ रही है तो छोड़ दिया जा सकता है, बाद में इंटरव्यू ले लिया जाता है। कोई पर्सन को छोड़ा जा सकता है, अगला पर्सन स्टार्ट किया जा सकता है। अब है कि इंटरव्यू के नुकसान क्या है। क्या नुकसान है इंटरव्यू के? कि ये खर्चीली विधि है, इसमें बहुत पैसा लगता है क्योंकि पहले से ही सब कुछ निर्धारित करना पड़ता है। अगर बहुत लंबा चौड़ा क्षेत्र है, विस्तृत क्षेत्र है, तो इसमें उप-, इसका उपयोग है वो कठिन है। विशेष कुशलता की आवश्यकता होती है, प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है, बहुत धैर्य चाहिए जो इंटरव्यू लेता है। लोग जवाब नहीं देते हैं। जब आप कभी पीएचडी करोगे और लोगों से प्रश्न पूछोगे तो बहुत धैर्य की आवश्यकता होती है, प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है। एकरूपता में कमी आती है, इसके अंदर एकरूपता बनी नहीं रहती है। कभी मूड फ्रेश होता है, कभी नहीं होता है, कभी उत्तरदाता प्रश्न दे देता है, उत्तर दे देता है, कभी नहीं देता है। समय है वो बहुत ज़्यादा लगता है, कभी इंटरव्यूअर को टाइम नहीं होता है, कभी उत्तरदाता को टाइम नहीं होता है। इसमें सूचनादाता पर अत्यधिक निर्भरता होती है। क्या है? सूचनादाता पर अत्यधिक निर्भरता होती है। स्मरण क्षमता भी इसमें अधिक चाहिए क्योंकि कई बार है जो प्रश्न साथ साथ उनके नहीं लिखे जाते हैं, बाद में नोट करने पड़ते हैं, तो बाद में चीज़ें हैं वो भूल जाते हैं। इसमें मौखिक उत्तर पर अधिक विश्वास किया जाता है, इसमें कुछ भी प्रमाणिक नहीं होता है। आलेखन की समस्या होती है, बाद में जब लिखते हैं तब वो ही स्मरण शक्ति वाली चीज़ें इसमें आ जाती है। तो ये इसकी सीमाएं हैं। अब है कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न, और आज मैं साथ में कुछ महत्वपूर्ण जो बुक्स है उनके नेम लेकर आया हूं, उनके राइटर्स कौन है वो भी आज हम चर्चा करेंगे। तो मोजर ने साक्षात्कार के कितने प्रकार बताए? तो दो प्रकार बताए, एक औपचारिक और एक अनौपचारिक। औपचारिक और अनौपचारिक। किसने कहा कि साक्षात्कार मुख्य रूप से एक कला है, नहीं कि एक विज्ञान। इंटरव्यू एक कला है, आर्ट है, साइंस नहीं है। किसने कहा? पीवी यंग ने कहा। किन्होंने कहा? पीवी यंग ने कहा। किसने कहा कि साक्षात्कार केवल वार्तालाप नहीं है बल्कि ये शारीरिक चेष्टाओं एवं मुद्राओं की अंतःक्रिया है। ये शारीरिक चेष्टाओं और मुद्राओं की अंतःक्रिया है। किसने कहा? हर्बर्ट मीड ने ऐसा कहा। सामाजिक परिवर्तन और उनके प्रभाव की जानकारी के लिए साक्षात्कार की कौन सी विधि प्रयुक्त होती है?
सामाजिक परिवर्तन को जानने के लिए, उसके प्रभावों को जानने के लिए पुनरावर्ती साक्षात्कार की जरूरत होती है, पैनल साक्षात्कार की आवश्यकता होती है। गार्डनर ने सफल साक्षात्कार के लिए कौन सी तीन शर्तें बताई? कौन कौन सी शर्तें बताई? एक तो पहुंच, यानी जो उत्तरदाता आ रहा है क्या उसको इस विषय की जानकारी है या नहीं है, नहीं है, उसकी पहुंच से बाहर है, तो फिर इंटरव्यू नहीं हो सकता। फिर उसको समझना पड़ेगा कि जो उत्तरदाता से प्रश्न पूछे जा रहे हैं, उत्तरदाता को समझना पड़ेगा कि वो महत्वपूर्ण है और उसको बीच-बीच में मोटिवेशन की भी जरूरत है, वरना उसको क्या फायदा है, जो इंटरव्यू दे रहा है उसको क्या फायदा है। नौकरी के लिए जाते हैं तब तो फायदा होता है, और लेकिन वैसे अगर हम जब रिसर्च करते हैं तब इंटरव्यू को, को तो फायदा होता है, लेकिन जो उत्तरदाता है उसको क्या फायदा होगा, कोई फायदा नहीं होता है। तो इसके लिए उसके लिए प्रेरणा भी, मोटिवेशन भी उसके लिए जरूरी है। ब्लैंक एवं ब्लेक एवं चैंपियन ने जो साक्षात्कारकर्ता और उत्तरदाता, साक्षात्कारकर्ता और उत्तरदाता के संबंध है उनके बारे में क्या कहा कि ये संबंध क्या होते हैं, अस्थायी होते हैं, स्थायी नहीं होते हैं और ये अजनबी की तरह होते हैं। एटकिंसन ने साक्षात्कार में प्रश्नों के कितने प्रकार बताए, प्रश्नों में कितने प्रकार के प्रश्न बताए, तो उन्होंने बताए थे कि तीन प्रकार के तथ्य वो इन प्रश्नों से लिए जा सकते हैं। एक तथ्यात्मक, यानी तथ्यों की कोई जानकारी लेनी हो, दूसरा किसी का मत, विश्वास, राय जाननी हो और कोई ज्ञान में वृद्धि करनी हो। तो ये तीन प्रकार के प्रश्न है वो लिए जा सकते हैं। अब कुछ बुक्स हैं जो बार-बार परीक्षाओं में पूछ भी ली जाती है, इनको आपको चार दो सूची बना दी जाती है। आजकल क्या होता है कि ऐसी एक टेबल आएगी, उसमें सूची ए और बी दोनों का मिलान करना होगा, यानी किस राइटर ने कौन सी बुक लिखी है उसके बारे में आपसे पूछा जाएगा। तो लुंडबर्ग ने कौन सी पुस्तक लिखी? सोशल रिसर्च। कौन सी लिखी? सोशल रिसर्च पुस्तक है वो लुंडबर्ग की है। एल वी रहमान और A V H, A V H Mori, ये क्या है कि मैंने जो बिब्लियोग्राफी होती है, संदर्भ सूची होती है, जब हम पीएचडी लिखते हैं तो प्रत्येक लेसन में देते हैं कि ये अपने कहाँ कहाँ से चीज़ें उठाई है, तो उसका एक सिस्टम है। तो उसमें क्या होता है कि पहला नाम पहले आता है, फिर जो उप जो लास्ट नाम है वो पहले आता है और पहले नाम होते हैं वो लास्ट में चले जाते हैं। फिर ईयर आता है, फिर बुक्स का नाम आता है, फिर प्रकाशन का नाम आता है, प्रकाशन का जो पृष्ठ संख्या पेज वो आता है। तो रहमान और मोरी ने कौन सी लिखी? The romance of research, the romance of research. Jahoda ने कौन सी लिखी? Research methods in social relations. PV Young ने कौन सी लिखी? Scientific social survey and research. R L Ackoff ने क्या लिखी? The design of social research. Henry Mannheim ने कौन सी लिखी? Sociological research philosophy and methods. C A Moser ने कौन सी लिखी? Survey method in social investigation, survey method in social investigation. Wolf ने कौन सी लिखी? Initial of scientific methods. और गुडेव हार्ट ने कौन सी लिखी? Method in methods in social research. Bogaerts ने कौन सी लिखी? Introduction to sorry introduction of social research. तो आज की क्लास है यहीं समाप्त होती है। आपने इतने प्रेम से सुना, इसलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ, जाते जाते लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। धन्यवाद।